हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे किचन में। तो आज तो मैं इतनी प्यारी मिठाई की रेसिपी लेके आई हूँ, जो कि कोई गेस्ट आया हो या बाहर से कोई आया हो या घर वालों को ही खाना हो तो उसके लिए आप झटपट बना सकते हैं इसे आसानी से तीन चार आइटम्स के साथ। और अगर आपको वो नहीं डालना है तो आप उसे स्किप कर सकते हैं आसानी से, और जिससे आपको बनाना है वो ट्राई कर सकते हैं इसी को देखकर। तो जो हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। तो गाइस, तो ये 2in1 mithai है जो कि mava से और बेसन से बनी हुई है, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है यार। इसका स्वाद चलिए ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो हमने एक कढ़ाई में ले लिया है आधा लीटर मिल्क और इसे अच्छे से पका लेना है। देखिए ये पक चुका है और इसे इतना ही पकाना है। इसमें थोड़ी सी चीनी ऐड कर देंगे। ये mava बन के तैयार है हमारा और इसे अच्छे से मेल्ट कर लेना है। देखिए हम एक प्लेट में घी को ग्रीस कर लेना है अच्छे से। देखिए ऐसे करके आप इसे हाथों से भी कर सकते हैं, लेकिन हमने एक ब्रश लिया है जिससे कि ये सब दूर हो जाए। तो हमने इसे ग्रीस कर लिया है एक प्लेट में। तो ये ग्रीस हो चुका है और हमारा इधर mava भी बन के तैयार है। तो हम इसे निकाल लेंगे। देखिए ये फर्स्ट स्टेप हो चुकी है। तो इसको हम अच्छे से स्प्रेड कर लेना है। तो हमने एक कढ़ाई में लिया है थोड़ा सा बेसन, दो कटोरी, और इसे भी ब्राउन होने तक भूनना है अच्छे से। देखिए इसका कलर आता जा रहा है। तो इसमें एक चम्मच घी ऐड करेंगे अच्छे से। अगर आप इसमें ऑयल ऐड करना चाहते हो तो ऑयल से भी बना सकते हैं, बट घी से जो बनाते हैं ना उसकी बात ही कुछ और है, जो सॉफ्टनेस आती है ना, तो आप घी का यूज़ कर सकते हैं ज़्यादा। हम इसमें थोड़ा सा घी और ऐड करेंगे क्योंकि ये ड्राई लग रहा है, तो इसको थोड़ा सा मेल्ट होने तक घी को ऐड करते जाना है। तो हमने इसे फिर से मिक्स कर लिया है। तो देखिए इसका कलर आप देख सकते हैं, इसका कलर चेंज होता जा रहा है अच्छे से। ये देखिए पूरा घी से तरबतर हो गया है। इसे भी हम एक प्लेट में निकाल लेंगे ऑयल घी को ग्रीस करके, सॉरी। तो देखिए ये मिक्स हो चुका है। तो हमने एक कढ़ाई में ली है चीनी और इसमें थोड़ा सा वाटर ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मेल्ट होने के बाद हम इसी में मिला लेंगे जो हमने बेसन को भूना था अच्छे से। इसमें कलर भी मिक्स किया है। तो देखिए हम इसमें मिला लेंगे चीनी जो बना के रखी थी चाशनी कलर वाली, तो इसी में ऐड कर लेंगे। इसका कलर बहुत अच्छा दिखेगा, देख सकते हैं आप लास्ट में देखना इसका। तो हम पूरी चाशनी को ऐड कर लेंगे।
देखिए ऐसे मिलाते जाना है, इसमें बबल्स ना बनने दें। तो हमने फ्लेम को बंद कर दिया है और सारी चाशनी जो बची हुई थी उसे भी मिला लिया है। तो इसे भी हम उस प्लेट में निकाल लेंगे। देख सकते हैं आप ही इसका कलर कितना बेस्ट दिख रहा है यार, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी बनी है मिठाई। तो हम इसमें जो mava बना के रखा था, हम इसी के ऊपर इसको भी अच्छे से सेट कर लेना है। देखिए ऐसे करके करते जाएं। गाइस तो ये बन के तैयार है 2in1 हमारी मिठाई। तो हम इसकी कटिंग कर लेंगे अच्छे से, जैसा शेप आप देना चाहते हैं इसको दे सकते हैं। तो हमने इसे अच्छे से फ्लैट ही काटा है और इधर से थोड़ा सा डाउन कर दिया। तो देखिए इसका शेप चेंज हो चुका है। तो आप इसे किसी भी एंगल में काट सकते हैं। तो हमने इसमें काजू बादाम रख दिए हैं और ये खाने में बहुत ही लजीज लग रही थी। खाने में इतना टेस्टी स्वाद था इस मिठाई का कि मैं क्या ही बताऊँ। आप भी ट्राई करें तो आप भी पता कर पाओगे कि कितनी टेस्टी लगती है 2in1 मिठाई। तो आप भी इसी को ट्राई करें। आप इसे शॉप से परचेस ना करें, घर ही में ट्राई करें तो ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी बन के तैयार हो जाती है। तो हम इसे घर में आसानी से बना सकते हैं। आप भी ट्राई करें। जय श्री राम।